आज हम आपके साथ शेर करेंगे बहुती चेट पटी सी रेसेपी आज हम बनाएंगे टेस्टी बहल पूरी बहुत जल्द बन जाती है आप एक बार ट्राइज जरूर कीजिएगा आपको ये जरूर पसंद आएगी जब कभी आपको भूग लगी हो और आप चाहते हो चल्दी से क्यों के लिए कुछ खाना तो आप इस तरह से बनाएए हमारी रेसेपी से बनाएए बहल पूरी पिलकुल बजार जैसी आप एक बार खाएंगे तो इसको इतना पसंद करेंगे कि आप इसे दो बारा स्ज़रूर ट्राइगे और आप किसी को भी जब खिलाएंगे उसे भ एक मिक्सिंग बोल लेंगे और इसमें डालेंगे मुरूमुरे हमने मुरूमुरे थोड़े से ओयल में रोस्त किये हैं जिससे ये और ज्यादा क्रिस्पी हो गए है हम इसमें एट करेंगे बारी कटी हुई प्यास और बारी कटे हुए टमाटर इसके साथ हम इसमें शामिल क करेंगे बारी कटी हुई हरि मिर्च आप गिरीन छीली को अपने टेस्ट के अकोलिंग रख सकते हैं और इसके साथ इसमें जाएगा कोरिंटर को भी हमने बारी कट किया हुआ है हम इसमें कई तरह की नमकीन भी शामिल करेंगे जैसे बेसन की नमकीन इसके साथ जाएंगे इसमें सेव आप मिक्स सेव ले सकते हैं और इसमें जाने वाली है पीनट्स हमने यहाँ पर मुंग फली के दाने लिये हैं और इसके साथ हम इसमें शामिल करेंगे चिप्स, इसके साथ हम इसमें शामिल करेंगे आलू बुजिया और नमक टेस्ट के एकोडिंग, हम इसमें रेट चिली पॉर्डर भी शामिल करेंगे और इसके साथ हम इसमें शामिल करेंगे चाट मसाला, इसे चट पटा बनाने के लिए, चाट मसाला इसके टेस्ट को और ज्यादा बढ़ा देगा, बहल पूरी को और ज्यादा मज़ेदार बनानी के लिए, हम इसमें शामिल करेंगे हारी चटनी, जो बनी है हारी मिर्च और हरे दनिये के साथ, और साथ में हम इसमें शामिल करेंगे टमाटो केचप, अब हम इसे अच्छी तरह से mix कर लेंगे और लास्ट में हम इसमें शामिल करेंगे आधा नीबू हमने अच्छी तरह से mix कर लिया है चलिए इसमें नीबू एट करते हैं और एक बार फिर से इसे mix करते हैं इसे मिक्स करते टाइम चमच को हमें बहुत धीरे धीरे चलाना है जादा तेजी से नहीं चलाना है नीबू एट करने के बाद ये बिलकुर रेडी है तो देखा आपने ये कितनी जल्दी जटपट रेडी हो गई तो जब लगी हो भूग तो क्यों करें देरी क्यों न बनाए भैल पूरी आप इसे ट्राइ सरूर कीजिए आपको ये जरूर पसंद आएगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक को शेर करें और हमारे चैनल जाइका एवरीडे को सब्सक्राइब करना नहीं भूल दो ओम यादर की अला हाफीज